आज मैं आपको बताने वाली हूं मटर की कड़ी तो यह देखिए मैंने यहाँ पर पाउगर मटर लिए सर्दी का सीजन चल रहा है और अभी मटर खूब आ रही है तो मटर की कड़ी बहुत ही लाद आएगे और बच्चों को बहुत पसंद आती है देखिए मटर है और यह मैंने प्याज लिए हरी मिर्ची चोप करके लिए धनिया लिया है यहाँ पर हींग लिये और यह लाल मिर्ची मैंने लिये देखिए तोड़ा सा मैंने गरम मसाला लिया है और यहाँ पर नमाक लाल मिर्ची हल्दी पाउडर मैथी दाना जीरा राई औ और मैंने यह अपर च्छा लिए यह रेखिए एक किलो यह च्छ है और इसमें हम सबसे पहले बैसन डालेंगे मैं कडी को गाड़ा गाड़ा बना रही हूं थोड़ा सा तो मैं बैसन यहापर करीबन देर समच यहां पर बैसन डालूंगी आप चाहो तो पतला रखने के लिए आप कम भी बैसन डाल सकते हो और इसमें मैं डाल रही हूँ नमक यह नमक मैंने डाल लिया है लाल मिर्ची मैंने डाल लिया धनिया पाउडर में यहाँ पर खुब सारा डाल रही हूँ करीबन यह छोटी डाई चमच मैंने यहाँ पर धनिया पाउडर डाला है आप यहाँ पर जीरा पाउडर का भी उप्योग कर सकते हो और यह हल्दी डाल रही हूँ मैं मिर्ची में थोड़ी कम ही डाल रही हूँ क्योंकि मैंने इसमें हरी मिर्ची एक हरी मिर्जी मैंने यहां पर चौक करिए और मैं यहां पर थोड़ा सा गरम मसाला डालूंगी अब हम इसको ग्राइंडर या यह रही होती है फैट से की इसकी मदद से इसको फैट लेंगे इसमें मैंने पानी बिल्कुल नहीं डाला है आप चाहो तो लास्ट में आप यह सब मसाले ना मिलाकर तर्टा भी लगा सकते हो पस्त में तेल डालकर बट में अलब तरीके से आपको कड़ी बनाना बता रही हूँ जो बहुत ही आसान है और यह कड़ी राइस आप खा सकते हो यह कड़ी पराथा भी आप खा सकते हो यह देखिए एक पैन में मैंने कड़ाई में तेल डाल रखा है गैस ओन कर दिया है मैंने ताकि हमारा तेल अच्छे से गरम हो जाए आप इसमें गयाज कड़ी पत्ते का यूज कर सकते हो बट मैं यहां पर कड़ी पत्ता नहीं डाल अब आप साबुत धनिया जो खड़ा धनिया होता है उसका भी आप उपयोग कर सकते हो तेज पत्ता अब डाल सकते हो बट मैं यहां पर प्रेनी कड़ी बतारी हो सिंपल क्योंकि मेरे बच्चों को तेज पत्ता बड़ी लाय ची नहीं पसंद है कि देखिए तेल हमारा हो गया है और अब हम इसमें मिर्ची डाल रहे हैं मिर्ची जब तड़कने लग जाएगी देखिए अब इसमें हम मेथी दाने डालेंगे कड़ी हमेसा मेथी दाने से ही चौक जाते है राई और मेथी दाने से खड़ा धनीया आप इसमें डाल सकते हो जीडा इसमें नहीं डाला जता है पर्टमेँ और असा या पिंद दाल रहे हूं प्यास के लिए अपने इसमें प्यास डाल रही हूँ प्यास कट्पर से सोटे करूंगी इसमें मैं खरी मिन्सी डाल रही है देखिए लेखिए गई इसमें मैं हिंग डाल रही हूँ हिंग का टेस्ट बहुत एच्छा आता है अब इसको थोड़ा सा नरम होएगा तब तक में इसको गोर्डन ब्राउन होएगा तब तक में इसको इसे तरीके से चलाऊंगी देखो प्यास हमारा गोर्डन प्राउन हो गया है नरम भी हो गया है इसी में मैं हरा दनिया डाल रही हूँ हरा दनिया में गार्निशिन में भी डालूंगी आप चाहो तो कड़ी बनने के बार आप उपड़ से हरा दनिया डाल सकते हो देखिए अब मैं इसमें मतर डाल रहे हूं मतर डालते हैं उच्छनने लग जाता है इसमें हमें तुरंत कड़ी का जो बोल है वो डालना है कि रेखें मैंने इसको फोड़ा के चला दिया है मतर को बहुत एक स्वादिस कड़ी हुमारी बनेगी मेरे आने वाले मिल्यों में और में कई सर कड़ी बताऊं ही खरे प्यास के सप्तों की कड़ी थोटी खोटी भूजिया की कड़ी देखें इसको हमें एक बाल हिला लेते हैं अब हम इसमें डाल देंगे यह कि रेखिए अब हम इसे लगातार चलाएंगे नहीं तो कड़ी हमारी फट जाएगी वाइज आपको ध्यान यहीं रखना है कि जब यह गोल डाल देते हैं उसके बाद में आपको लगतार चलाना है मैं थोड़ा सा इसमें पॉइंट डालके इसको हिलाके बरतन को और यह इसमें डाल रहे हूँ यहें एक किलो चाज की कड़ी है पांच या छे लोगों के लिए प्रयापते अब जब तक इसमें उबालना आ जाए इसको इसी तरीके से लगातार हिलाना है यह देखिए गाइस मटर की कड़ी में उबालाना स्टाट हो गया है अब हम इसमें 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 गरम मसाला है एक्टिम्टी गरम मसाला है वो में डाल रहे हूँ यह देखिए हलकी से आप कसूरी मेथी का चूरा करके भी आप इसमें डाल सकते हूँ और अब हम इसको यह उबाला गया है इस स्टेज पर हम इसको करीबन 5-6 मिनिट उबलने देंगे ताकि यह कड़ी हमारी ओर टैस्टी बन जाए यह देखिए 5-7 मिनिट का उबाल और हम इसको लेंगे देखिए गाइस कड़ी हमारी बन के रेड़ी है उबालाने के बाद हमें इसको हिलाने की जुरत नहीं पड़ती उबालाने के बाद यह फटती भी नहीं है इसे देखिए कितनी अच्छी हो और कितनी अच्छी महेंकारी है बहुत ही testy हुआरी कड़ी बन की तयार करे हुए है अब हम सर्व करेंगे इसी कड़ी देखिया हमारी बन के रेड़ी है और देखिये तरीके से हमने देखिए इस तरीके से हमने सर्फ कर लिया है और अब हम इसके उपर थोड़ा सा हरा दनिया सर्फ करेंगे कार्णिशिंग के लिए हम डालेंगे अरा दनिया थोड़ा सा देखाना आपने कि मटर की कड़ी कितने जल्दी बनके तयार हुई है देखिए आप चाहो यहाँ पर अचार से भी आप सर्फ कर सकते हो देखिए तो गाइस अगर मेरा यह वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज आप लाइक और सस्क्राइब कीजेगा कमेंट्स बेज़जेगा शेर भी कीजेगा थैंक्यू फोर वचिंग माई वीडियो थैंक्स लोड गाइस झाल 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 झाल